हरिओम नमो नारायणा। सोमवती अमावस्या की सुबह पूजा स्थान पर एक साफ नींबू रखें। सोमवती अमावस्या की रात को इस नींबू को सीधे हाथ की तरफ से अपने सिर से सात बार उतार लें। फिर इसे चार भागों में काटकर किसी एक चौराहे पर चार दिशाओं में फेंक दें और फिर बिना पीछे देखे चुपचाप घर आ जाएं। ऐसा करने से जल्द ही नौकरी के तरक्की के रास्ते खुलते हैं। हरियाली अमावस्या पर सूर्यास्त के बाद पीपल के नीचे तिल के तेल का दीपक जरूर जलाएं। पांच तरह की मिठाइयों को अलग अलग पांच पीपल के पत्तों पर रखें और ओम सर्वेभ्यो पितृदेवेभ्यो नमः मंत्र का जाप करें। हरियाली अमावस्या पर खीर बनाएं और उसे रोटी पर रखकर गाय को जरूर खिलाएं। आप किसी कुत्ते को सरसों के तेल की रोटी भी खिला सकते हैं, इससे आपको पितरों का आशीर्वाद मिलेगा। सोमवती अमावस्या की रात किसी कुएं में एक चम्मच कच्चा दूध और एक सिक्का डालने पर दरिद्रता से छुटकारा मिलता है और धन आगमन के रास्ते खुलते हैं। सोमवती अमावस्या के दिन सुहागिन महिलाओं को पीपल के पेड़ की पूजा करनी चाहिए। सोमवती अमावस्या के दिन सुबह उठकर पीपल के पेड़ को गंगाजल से सींचे। इसके बाद कच्चा सूत 108 बार पीपल की परिक्रमा करके लपेटें। मान्यताओं के अनुसार इस उपाय को पति की दीर्घायु की कामना करते हुए करना लाभकारी होता है। हर हर महादेव। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।